देखो, आसान नहीं है सुबह 11 बजे उठ पाना, किताबें खोल के गहरी नींद में सो जाना, सर्दियों में तीन दिन में एक बार नहाना, गर्ल्स प्लीज अवॉइड, और ग्रुप study के बहाने घूमने जाना। आसान तो इनमें से कुछ भी नहीं है। तो भैया आसान है क्या? ट्वेल्थ के बाद इजी कोर्सेज के थ्रू अपना करियर बनाना। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है सार्थक, मैं हूँ एक करियर एजुकेटर। इस चैनल पर आपको commerce career, commerce colleges से रिलेटेड बहुत ही डिटेल में वीडियोस मिल जाएंगी। भैया इजी कोर्सेज का मतलब क्या है? इजी कोर्सेज का मतलब आपको ज़्यादा टेंशन नहीं होगी अपने माइंड में जब आप इन कोर्सेज को करोगे, और आप इनमें एक अर्निंग पोटेंशियल भी रखते हो। चलो जी आ जाते हैं course number one, geriatric care. मेरे साथ बोलेंगे जेरियाट्रिक केयर। भैया इसमें करते क्या हैं? इसमें जो ओल्ड एज लोग होते हैं ना, सिक्सटी प्लस इंडिविजुअल्स जो होते हैं, उनका टेक केयर करना, उनकी डेली नीड्स, उनका मेडिकेशन और जो भी उनकी रिक्वायरमेंट्स है उनमें हेल्प करना जेरियाट्रिक केयर प्रोफेशनल्स वो करते हैं। ड्यूरेशन इस कोर्स का होता है वन वीक से लेके वन ईयर तक। इंडिया में ज़्यादातर ये आपको फिफ्टीन डेज का मिलेगा मैक्स। रियल लाइफ सैलरी 25,000 से 30,000 और कॉस्ट होती है 5,000 से लेके 20,000 तक। इसमें सर्टिफिकेशन और डिप्लोमा दोनों चीज़ें आपको मिल जाएंगी। ठीक है, देखो आप हॉस्पिटल्स में वर्क करोगे, भाई आपका रोल कहाँ पर है? हॉस्पिटल्स में है, इंडिविजुअल हाउसेस में है। घर में किसी भी रीज़न की वजह से जो ओल्ड एज लोग हैं उनका कोई ध्यान रखने के लिए नहीं है, ठीक है, तो वहाँ पर आपका रोल आएगा, वहाँ पर आप उनका ध्यान रखने जाओगे, या फिर ओल्ड एज होम्स में आपकी मैक्सिमम जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। Alright, a day in the life of geriatric care student. आप जब स्टूडेंट हो, आपने हर चीज़ सीखी, उसके बाद जब आप प्रोफेशनल बनोगे तो आपकी ज़िंदगी का दिन कैसा होगा? पहले आप वर्क के लिए रेडी होगे, ठीक है, अपने रिस्पेक्टिव वर्क सेंटर पर जाओगे, चाहे हेल्थ केयर सेंटर है, चाहे आप किसी क्लाइंट के घर पर जा रहे हो, और वहाँ पर जो भी ओल्ड पीपल हैं उनको हेल्प करोगे उनकी डेली नीड्स में। Done. Glimpse of the future. देखो मेरी बात सुनो, 25.7 बिलियन डॉलर 2021 में था क्या इंडिया जेरियाट्रिक केयर का मार्केट? भैया मतलब ये तो गड़बड़ है। देखो पॉलिटिक्स को साइड में रखो, आप इंडस्ट्री देखो, सेवन परसेंट से हर साल ग्रो हो रही है। गुड फेलोज इस स्टार्टअप को फंडिंग दी है रतन टाटा सर ने, उन्होंने फंडिंग दी है क्यों? जिससे वो इस केयर फील्ड में हेल्प कर सकें। 34 मिलियन एल्डरली पर्सन्स ऐड हुए हैं 2021 तक, और 56 मिलियन लगभग साढ़े पाँच करोड़ लोग 2021 तक इंडिया में एल्डर हो जाएंगे, मतलब 60 प्लस हो जाएंगे, जिनको इस सर्विस की हेल्प पड़ेगी। एक ऐसा सेक्टर है जहां पर आपको बहुत ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिलेगा। देखो मेरी बात सुनो, जब आप घर में रहोगे, बड़े लोगों के साथ रहोगे, तो वो जो बच्चे वाली फीलिंग है वो भी आप ही के साथ होगी, राइट। एक बहुत ज़्यादा पर्सनल कनेक्शन बन जाता है। आप अच्छा खासा अर्निंग पोटेंशियल रखते हो और ग्रोइंग सेगमेंट है। मैं अगेन कह रहा हूँ, किसी भी रीज़न की वजह से, चाहे बच्चे बाहर चले गए, चाहे साथ में नहीं रहते, चाहे कोई भी रीज़न है, उसकी वजह से इंडिया में धीरे धीरे एक्सपोनेंशियली ग्रो हो रहा है क्या, ओल्ड एज लोगों का अकेले रहना। Who should do this course? देखो आपके ना हैंड्स डर्टी होते हैं day to day needs work में, तो आपको उससे थोड़ा सा अनकंफर्टेबलनेस नहीं होना चाहिए और थोड़ा सा पेशेंस नहीं, बहुत ज़्यादा पेशेंस आपको होना चाहिए, ठीक है। अब आ जाते हैं सेकंड कोर्स की तरफ, डॉग वॉकर है। भैया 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 क्या बोल दिया, डॉग वॉकर हिंदी में बोले तो बस वही जो आपने सोचा। ड्यूरेशन, कोई फॉर्मल सर्टिफिकेशन नहीं चाहिए। भैया डॉग वॉकर का काम क्या है? डॉग वॉकर का काम है डॉग को घुमाना, यही तो नाम हुआ डॉग वॉकर। भैया मतलब इसमें कैसे कैसे अर्निंग होती है, देखो मेरी बात सुनो, मैं जहाँ पर रहता हूँ वहाँ पर 8000 फैमिलीज़ हैं उस सोसाइटी में, ठीक है। 1000 डॉग्स तो मैंने अपनी आँखों से देखे हैं, इनकी तो मैं गारंटी ले सकता हूँ, ठीक है। इनको हैंडल करने के लिए एक तो इनके ओनर हो गए, एक होते हैं डॉग वॉकर। मेरी सोसाइटी में इन टोटल जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस दिन 22 डॉग वॉकर्स हैं, हमारे ऐप पे आता है, ठीक है। मैंने देखा हर डॉग वॉकर के पास 25 टू 30 डॉग्स हैं, हर फैमिली से 2500 रुपीज़ वो चार्ज करता है, ठीक है। मॉर्निंग में 3 आवर्स घुमाने का काम और इवनिंग में 3 आवर्स घुमाने का काम होता है उसका डॉग्स को। तो ये तो सोचना मत कि इंडस्ट्री नहीं है, कुछ नहीं है। आप एनसीआर में आओगे, दिल्ली, गुड़गांव, मुंबई, पुणे, इन जगह पर जाओगे, अच्छी खासी अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए अवेलेबल है। गर्ल्स बॉयज़ दोनों ये वर्क कर रहे हैं, ओके। सर्टिफिकेशन ज़रूरत नहीं है और कॉस्ट तो यहाँ पर ना के बराबर है, क्योंकि सर्टिफिकेशन है ही नहीं तो करोगे कहाँ से। आप गूगल पर जाकर बेसिक इन्फॉर्मेशन सीख कर ये चीज़ स्टार्ट कर सकते हो। Type of work, walking and taking care of a pet dog in the absence of pet parents, ठीक है जी। Real life salary again client पर डिपेंड करती है। देखो अगर क्लाइंट की इनकम है 2 लाख पर मंथ तो आपका जो पर आवर चार्जेस हैं वो डिफरेंट होंगे। क्लाइंट की इनकम है 2 करोड़ पर मंथ, आपके चार्जेस बिल्कुल डिफरेंट होंगे, ठीक है। Working industry, people with pet dogs, जिनके पास पेट डॉग्स है आप उनके साथ वर्क करते हो, या फिर पेट पार्लर। अगर पेट पार्लर नहीं गए ना, एक ज़िंदगी का ऐसा एक्सपीरियंस आपने नहीं देखा जो आपको देखना चाहिए। पेट पार्लर में वो manicure, pedicure, hair cutting, shampoo, conditioner, ये सब होता है डॉग का, ठीक है। एक वैन टाइप होती है, जैसे स्कूल वैन होती है ना, इस टाइप की वैन भी हमारे सोसाइटी में आती है और उसमें लोग अपने पेट्स को लेकर जाते हैं और 2 घंटे बाद पेट ऐसा निकलता है, हाय हाय हाय, बिल्कुल ग्रूमिंग करके फर्स्ट क्लास। तो एक पेट पार्लर में भी बहुत सारी जॉब्स आपको डॉग वॉकर की मिलेंगी।
अगर आपका क्लाइंटेल अच्छा बन गया, अगेन आप इसमें अच्छा अर्न कर सकते हो। Why to choose this course? एक तो देखो फॉर्मल एजुकेशन आपको यहाँ पर नहीं चाहिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स इसको as a part time income की तरह भी यूज़ करते हैं और आप डिसेंट मनी यहाँ पर अर्न कर सकते हो। Who should do this course? देखो आपका पेट्स में इंटरेस्ट होना चाहिए, मतलब बेसिक तो यही है, बाकी तो सब सेकेंडरी है। अगर पेट्स को देखकर एक वो इरिटेशन या कभी-कभी डर लगता है कि नहीं डॉग है डॉग है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इंटरेस्ट, प्यार, आप उनसे अच्छे से कम्युनिकेट कर सको, वो चीज़ होना चाहिए। और एक आप इजी करियर बनाने में बिलीव रखते हो। कुछ लोगों को ना हर चीज़ डिफिकल्ट करनी है कि जब तक 100, 200, 300, 500 घंटे, 500, 100, 700, 900, 1100 आवर्स की मेहनत नहीं होती तब तक उन्हें कुछ चीज़ अच्छी नहीं लगती। ईजी करियर अगर पसंद है यहाँ पे जा सकते हो। थर्ड करियर आ जाता है पर्सनल शॉपर। भैया क्या बोल रहे हो ये पर्सनल शॉपर? आप शॉपिंग करने जाते हो ना, तो वो शॉपिंग करते हुए आप सोचते हो कि चलो अब ये खरीदते हैं, अब ये खरीदते हैं, अब ये परचेज करते हैं, वो बताने वाला भी है कोई, उसको बोलेंगे पर्सनल शॉपर। इसके सर्टिफिकेशन कोर्सेज मिलेंगे, कोई फॉर्मल एजुकेशन नहीं है, डिग्री आपको यहाँ पर नहीं मिलती। और एक से दो इंस्टीट्यूट हैं जो आपको एक कोर्स प्रोवाइड करता हूँ। मेरी बात मानना, लैक्स में जाती है इनकी फीस। भैया क्या मतलब पर्सनल शॉपिंग का भी कोर्स 2 टू 3 लैक्स की फीस मैंने देखी है पर्सनल शॉपिंग के कोर्सेज की। क्यों अभी बताएंगे। रियल लाइफ सैलरी यहाँ पर है 25 टू 50,000 पर असाइनमेंट। ए ए ए इधर देखो, इधर देखो क्या लिखा है, असाइनमेंट। एक असाइनमेंट 1 वीक का भी हो सकता है, 2 वीक का भी हो सकता है, 1 मंथ का भी हो सकता है। तो उस हिसाब से आपका पैसा यहाँ पर वेरी करेगा। वर्क क्या है, आप पर्सनल शॉपर हेल्प करोगे। भैया समझ नहीं आ रहा, कोई फॉरेनर्स आते हैं इंडिया में, ठीक है, उनको शॉपिंग करनी है। अब उनको तो नहीं पता भाई सरोजनी मार्केट क्या है, उनको तो नहीं पता यहाँ पर कैसे चलते हैं, है ना, कैसे अपनी वो बिल्कुल चीज़ों को सेंटर में रख के, दिमाग को सेंटर में रख के यहाँ पर परचेज करना पड़ता है, क्योंकि सारी तरफ से लोग आएंगे। कोई 50% डिस्काउंट बोलेगा, कोई 70% डिस्काउंट बोलेगा, कोई ऐसे कहेगा दीदी अरे आपका चश्मा रह गया था, देखो ये खरीद लो, 100 रुपये का दे दो। <laughs> अरे ऐसी ऐसी चीज़ होती है, उन्हें नहीं पता है ये सब कि यहाँ के लोग कितने खुराफाती हैं। उनके साथ जाता है पर्सनल शॉपर जो उनको डिस्काउंट दिलाता है 50 टू 60% का, और उनको शॉपिंग कराता है जो उनको चाहिए। बहुत बड़ा करियर है। लग्जरी शॉपर, भाई एक प्रोडक्ट आता ही 25 लाख का है, अगर गलत परचेज कर लिया तो, इसलिए वो लोग लग्जरी शॉपर रखते हैं। ब्राइडल पर्सनल शॉपर, ये तो आपको पता ही है, जब हम कोई शादी से रिलेटेड कुछ भी सामान खरीदते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो वो लोग भी कभी-कभी हायर करते हैं। और फॉरेन डेलीगेट शॉपिंग, इंडिया में ऑफिशियल्स आए हैं, फॉरेन ऑफिशियल्स, उनको थोड़ा सा शॉपिंग करना है, इंडियन कल्चर से रूबरू होना है, वो गोलगप्पे खाना है, वो हरी चटनी डाल के और उसके साथ शॉपिंग करनी है, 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 मज़ा ही आ जाएगा। तो वहाँ पर आपका यूज़ होता है, ठीक है। तो एक वो जो इंग्लिश स्पीकिंग है, कम्युनिकेशन है, सब कुछ आपका बहुत अच्छा होना चाहिए। मैं 2 से 3 स्टूडेंट्स को जानता हूँ जिन्होंने क्या किया, ये पर्सनल शॉपिंग वाले वर्ल्ड में आ गए।
अपना कॉलेज किया, उसके बाद ये दो तीन घंटे काम किया, उनकी इंग्लिश आज ऐसी है ना, मतलब पीपल एनवी देम, उनको लगता है कि यार कैसे इन्होंने इंग्लिश सीखा, अमेरिकन एक्सेंट हो चुका है, क्योंकि इतनी शॉपिंग कराई है फॉरनर्स को, इतनी शॉपिंग कराई है, फर्स्ट क्लास इंग्लिश हो गई उनकी, राइट। तो आपको और भी बेनिफिट्स यहाँ पर मिलेंगे। Working industry again personal shopping और हॉस्पिटैलिटी, होटल्स वगैरह में पर्सनल शॉपर्स आपको मिलेंगे। A day in the life of a personal shopper, मज़ा आ रहा होगा ना, ऐसे ऐसे कोर्सेज भैया हो जाए तो आप अच्छे से तैयार होगे, आपको प्रेजेंटेबल होना पड़ेगा। उसके बाद आप अपने क्लाइंट को असिस्ट करोगे शॉपिंग के लिए, उसके बाद आप उनको बेस्ट सूटेबल प्रोडक्ट्स बताओगे कि ये है आपके लिए बेस्ट, आप इसको परचेज कर लो और फिर आपको पैसे मिलेंगे। कितना आसान है। ग्लिम्स ऑफ द फ्यूचर, देखो मेरी बात सुनो, आपकी अगर रेप्यूटेशन बन गई और फॉरेन क्लाइंटाइल आपको रिकमेंड करने लगा, आपके बी टू बी जो हॉस्पिटल सॉरी हॉस्पिटैलिटी वाले जो क्लाइंट्स हैं वो आपको रिकमेंड करने लगे, क्या ही बन जाएगा फिर, right. Shoppers Stop, Marks and Spencer, आप इनमें जाओगे ना तो ये थ्री थ्री फ्लोर के इनका पूरा का पूरा सिस्टम होता है, हर जगह पर डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट्स लगे हुए होते हैं। स्टार्टिंग में ये बैग दे देते हैं क्लाइंट को और एक पर्सनल शॉपर उसको साइन कर देते हैं कि जब तक ये कस्टमर बाहर नहीं आएगा तीन चार पाँच छः घंटे में इसके साथ रहो और इनको पूरा हेल्प करो परचेज करने में। तो आपके ऐसे टाइप के भी क्लाइंटाइल इंक्रीज होती जा रही है, B to B clientele. People with lack of time also prefer personal shoppers, जिनके पास टाइम ही नहीं है परचेस करने का, लेकिन परचेस करना बहुत ज़रूरी है उनके लिए, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें, वो पर्सनल शॉपर्स को हायर करेंगे। और स्नॉब बॉक्स टाइप के स्टार्टअप्स इस वर्ल्ड में आ रहे हैं। आप तो सोच रहे हो कि ये जॉब करूँ या ना करूँ, यहाँ पर स्टार्टअप्स आ रहे हैं, ठीक है जी। वाई टू चूज़, अगेन आप अच्छा खासा अर्न कर सकते हो। और जैसे जैसे आप मार्केट्स में जाते हो ना, आप छोटा छोटा उनका इंस्टाग्राम रील बनाकर डाल दो, आप व्लॉग्स बनाकर डाल दो, तो उसके थ्रू आप इन्फ्लुएंसर वर्ल्ड में भी एंटर कर सकते हो अगर फैशन का वो सेंस आप में है, ठीक है जी। हु शुड डू, जिसको ब्रांड्स का और थोड़ा सा लेटेस्ट फैशन से रिलेटेड नॉलेज है और शॉपिंग में इंटरेस्ट है, वो जो स्टूडेंट नहीं है आपका फ्रेंड जो आपके साइड में बैठा है इस टाइम, ये माइंड में अभी कैलकुलेशन चल रही है कि कौन ऐसा वाला फ्रेंड जो और दूसरे दिन कहता है भाई शॉपिंग पे चलता है, भाई वहाँ पे ना नया कलेक्शन आया होगा, बस वही वही वाला फ्रेंड की बात हो रही है यहाँ। ओके, थर्ड कोर्स पर आ जाते हैं, टूर गाइड। ये तो आपको पता ही है, आपने देखे भी होंगे, आप कहीं पर घूमने जाते हो तो टूर गाइड होते हैं, वो आपको हेल्प करते हैं वो लोकेशन को अच्छे से फिगर आउट करने में। नहीं तो हर जगह दीवारें तो होती हैं, देख कर आ जाओ। <laughs> वॉल्स भी नहीं होती, दीवारें होती हैं लिटरली, इतनी सारी पुरानी पुरानी। तो अगर इन वॉल्स को समझना है, इनकी हिस्ट्री को समझना है, इनका जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है उस चीज़ को समझना है, क्यों क्या कब कैसे समझना है, हमें टूर गाइड तो चाहिए ही चाहिए। तो ये वाला करियर भी आपके लिए ओपन है। अगेन आई आई टी टी एम में और आई आई एस डी टी में आपको डिफरेंट डिफरेंट सर्टिफिकेट और डिप्लोमा मिल जाएंगे। दो हफ्ते से लेके सिक्स मंथ्स में, भैया सिक्स मंथ्स में हमें ये टूर गाइड बनना सिखाएंगे? हाँ सिखाते हैं।
Taking and explaining the historical और cultural tourist places to visitors, ये आपका काम होगा। Cost 3000 to 20,000, real life salary 25 से तीस हज़ार रुपये और वर्किंग इंडस्ट्री आपके लिए होगी टूर, ट्रैवल और freelance at some famous tourist places. Again आप दिल्ली एनसीआर में देखोगे बहुत सारे लोग पर्सनल शॉपर और ये टूर वाला दोनों काम करते हैं, समझ रहे हो। उनको वो शॉपिंग भी करा देंगे और ये टूर वाला जो एक्सपीरियंस उनको वो भी दे देंगे, तो उनकी डबल डबल इनकम हो जाती है। ग्लिम्स ऑफ द फ्यूचर, देखो ट्रैवल हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री इंडिया में ग्रोथ ही जा रही है, ठीक है। आपको ये टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जीडीपी वीडीपी में भी अच्छा खासा कंट्रीब्यूट करिए। ये डेटा मैंने उनके लिए लिखा है जो कभी-कभी ना दिमाग में आ जाता है कि यार भैया स्कोप वोप है नहीं कुछ, पढ़ लो समझ आ जाएगा, ठीक है। किसको ये कोर्स करना चाहिए? जिसकी एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, मतलब है इशारों इशारों में भी बातें करता है लोगों से। अगर आप बोलते हो तो सामने वाला सुनता है, ऐसी कम्युनिकेशन स्किल्स आप मैनेज कर सकते हो सेम काम बार बार करना। आप अगर किसी जगह को एक्सप्लेन कर रहे हो, सामने जो आपका क्लाइंट है, जो आपका कस्टमर है, वो तो चेंज होता जा रहा है, आप वही हो, जगह वही है, तो कितनी बार एक्सप्लेन करोगे उतनी ही एनर्जी के साथ। बार बार अगर वो एक्सप्लेन कर पा रहे हो, आप में वो पेशेंस है। जैसे मैं यही टॉपिक पर 1000 वीडियोस बना दूं तो एक वो पेशेंस चला जाता है ना यार, बार बार एनर्जी के साथ बोलने का, राइट। तो ऐसे ही सेम आपको अपने पास पेशेंस रखना पड़ेगा कि भाई ठीक है प्लेस वही है लेकिन लोग नए हैं, इनको उसी एक्सपीरियंस के साथ बताना है। ओके, आ जाते हैं लास्ट कोर्स की तरफ जिसका नाम है फ्लोरिस्ट, जिसको बोलते हैं पीआर से क्या इकीबाना, जरा इधर तो आना। प्रैक्टिकल ट्रेनिंग आपकी यहाँ पर होगी। ड्यूरेशन होता है कोर्स का कुछ घंटे से लेके 1 वीक तक, इससे ज़्यादा नहीं होता है। Arrangement of flowers in bouquet and baskets, ये आपका काम है, ठीक है। आपने इस टाइप की शॉप्स देखी होंगी, अगेन टॉप नॉच सिटीज़ में मिलेंगी आपको, टीयर 2 टीयर 3 सिटीज़ में बहुत ही कम होती है, ठीक है। आप मॉल में जाओगे वहाँ पर आपको बहुत स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में इस टाइप की शॉप्स मिलती हैं। फ्लावर्स के आपको डिफरेंट एसेंस पता होने चाहिए। सामने वाले जो कस्टमर उसका आप चॉइस पूछोगे कि भाई ठीक है ये वाला जो फ्लावर है सर आपको ये पसंद है या नहीं, किस टाइप का आपका, अ, ओकेजन है, उस हिसाब से वो आपको फ्लावर्स रिकमेंड करते हैं। वो पूरा साइंस जो है गिफ्टिंग का वो आपको सीखना पड़ेगा। कॉस्ट यहाँ पर 20,000 तक जाती है कोर्स को करने की और अर्निंग आपकी यहाँ तक होगी। अगेन अगर आपकी शॉप खुद की है फिर तो भाई डिफरेंट थिंग है, right. Glimpse of the future, देखो फ्लोरिकल्चर में ना इस लेवल से ग्रोथ है, अर्बनाइजेशन होता जा रहा है, हर जगह बिल्डिंग्स वगैरह बनती जा रही हैं, तो फ्लावर्स का जो ट्रांसपोर्टेशन है वो एक बहुत बड़ा मार्केट बन रहा है, वहाँ पर आपकी हेल्प चाहिए। और फ्लोरल डेकोरेशन जितनी भी हैं, birthday, anniversary, festival, Valentine day, marriages में बहुत ज़्यादा काम आपका रहता है। अगेन काम है, बस करने वाला चाहिए। ओके जी, why to choose this course? क्योंकि एक तो कोई फॉर्मल एजुकेशन नहीं है और बहुत ही ईजिली आप इसको समझ सकते हो, ठीक है जी। Who should do this course? जिसको पढ़ाई में ज़्यादा मन नहीं लगता कि यार ठीक है पढ़ाई देख के ना सिर में दर्द हो जाता है, मुझे ज़्यादा इनकम भी नहीं चाहिए, इनकम ऐसी चाहिए जिसमें मैं अच्छे से रह सकूं और अपनी लाइफ को जी सकूं। जाओ।
Can start a good earning with little efforts. ठीक है जी, इसी के साथ ये वीडियो होती है फिनिश। टाइप ऑफ कोर्सेज भैया हमने क्या क्या डिस्कस किए, 1 2 3 4 5। Ikebana, tour guide, personal shopper, dog walker, और ये आप बोल देना ज़रा कमेंट में, ठीक है। ये सारे के सारे कोर्सेज आप 3 टू 6 मंथ्स के अंदर कर सकते हो। कुछ में तो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग लेने की भी ज़रूरत आपको नहीं है, गूगल से भी आप बहुत कुछ सीख सकते हो। इन करियर में जाने के लिए थोड़ा सा माइंडसेट को अपने ओपन करना पड़ता है, तो इन लोगों को देखो, इनकी यूट्यूब वीडियोस देखो, गूगल पर इनके बारे में पढ़ो तो रिस्पेक्ट आएगी, ठीक है जी। Courses after 12th commerce ये है सीरीज़। इस सीरीज़ के अब हम वीडियो नंबर 8 का डिस्कशन करेंगे, that is best courses after 12th commerce. इस वीडियो में अगर मज़ा आया, एक भी चीज़ अगर नहीं सीखने को मिली, मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, और हम मिलते हैं ना नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.